वन सांस्कृतिक कार्य मत्स्य मंत्री और जिला पालक मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने चंद्रपुर और गढ़चिरौली जिलों के युवाओं को पायलट बनने में सक्षम बनाने की पहल की है। विद्यार्थियों के आसमान में ऊंची उड़ान भरने के सपने को साकार करने के लिए चंद्रपुर में फ्लाइंग क्लब की स्थापना कर उन्हें प्रशिक्षित किया जाएगा। इस संबंध में पालक मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने निज्जन भवन में कार्य की प्रगति की समीक्षा की। प्रशिक्षु विमान उड़ाने के लिए मोरवा में रनवे की मरम्मत के लिए पाँच करोड़ तिरसठ लाख और सुरक्षा दीवार के लिए ग्यारह करोड़ तिरानवे लाख की राशि तत्काल स्वीकृत करने का सुझाव दिया गया। मुनगंटीवार ने दिया, लोक निर्माण विभाग को हवाई जहाज की गति के समान ही यहाँ रनवे की कारपेंटिंग करनी चाहिए। संबंधित तंत्र को इस पर विशेष ध्यान देना चाहिए। चयन के दौरान प्रथम चरण में 10 प्रशिक्षुओं में पिछड़े वर्ग के विद्यार्थियों को शामिल करना अनिवार्य है। साथ ही विमानों की व्यवस्था केंद्र सरकार के Coal India, ONGC, Indian Oil, GNPT, Hinduja, Adani, Tata, Birla आदि औद्योगिक समूह के सामाजिक उत्तरदायित्व कोष सीएसआर फंड से की जाएगी। संरक्षक मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने सुझाव दिया कि एक पूरा प्रस्ताव तुरंत प्रस्तुत किया जाना चाहिए। इस मौके पर कलेक्टर विनय गौड़ा ने प्रेजेंटेशन देते हुए कहा, दूसरे चरण में हैंगर के लिए 10 करोड़, फ्रंट ऑफिस के लिए सैंतीस लाख और अप्रोच रोड के लिए दो करोड़ पचास लाख की जरूरत है। साथ ही एक इंजन वाले दो सेसना विमान और दो इंजन वाला एक विमान लिया जाएगा। हाल ही में nagpur फ्लाइंग क्लब की सेसना 172R इस चार सीटर विमान का प्रदर्शन मोरवा हवाई अड्डे पर किया गया। विमान ने टेक ऑफ, लैंडिंग और रनवे बाधाओं के साथ-साथ प्रशिक्षण के लिए अन्य आवश्यक पहलुओं का भी अवलोकन किया। पायलट बनने के लिए एक छात्र को 200 घंटे की उड़ान पूरी करनी होती है, लेकिन nagpur के डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर बड़ी संख्या में विमानों की आवाजाही के कारण पायलट प्रशिक्षण के लिए उड़ान के घंटे पूरे होने में देरी हो रही है। इसलिए चंद्रपुर में मोरवा हवाई अड्डे को वैकल्पिक परिचालन आधार के रूप में खोजा गया है। बैठक में कलेक्टर विनय गौड़ा, मुख्य कार्यकारी अधिकारी विवेक जॉनसन, सहायक कलेक्टर मुरुगनाथम एम, कैप्टन इजी लारसन और उनके दो सहयोगी इंजीनियर सादत बैग और हरीश कश्यप उपस्थित थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.